Welcome back dear subscribers. तो आज के इस वीडियो पर मैं आपको दिखाने वाला हूं कैसे आप अपने वीडियो की क्वालिटी को बढ़ा सकते हो। मतलब कोई भी नॉर्मल क्वालिटी की वीडियो को या फिर कोई लो क्वालिटी की वीडियो को 4K high quality में कैसे कन्वर्ट कर सकते हो। और आज मैं आपको सबसे ईजी तरीका दिखाने वाला हूँ जिसको फॉलो करके आप अपने वीडियो की क्वालिटी को 4K में कन्वर्ट कर सकते हो। तो वीडियो पर लास्ट तक बने रहें और चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो की क्वालिटी बढ़ाने के लिए हम यूज़ करने वाले हैं CapCut ऐप। सो आपके पास एक CapCut ऐप होना चाहिए। अगर आपके पास एक CapCut ऐप नहीं है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हो CapCut ऐप के बारे में जानने के लिए। इंस्टाग्राम आईडी आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा। और CapCut को यूज़ करने के लिए ना आपको किसी वीपीएन से कनेक्ट होना पड़ेगा। तो वीपीएन जो होता है वो आपको गूगल प्ले स्टोर में मिल जाता है बिल्कुल फ्री में, काफ़ी सारे वहाँ मिल जाएंगे। कोई सा भी एक इंस्टॉल कर लेना, जैसे कि मैं सुपर वीपीएन को इंस्टॉल करके रखा हूँ। जो भी आप इंस्टॉल करोगे उसे ओपन करना और कनेक्ट के ऊपर क्लिक करके वीपीएन से कनेक्ट हो जाना। मतलब फर्स्ट स्टेप में आपको वीपीएन से कनेक्ट हो जाना है। उसके बाद सेकेंड स्टेप में आपको अपने CapCut को ओपन करना है। Then new project के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से अपनी वीडियो को सेलेक्ट कर लेना है। फोटो और वीडियो का सेक्शन दिख रहा है तो आप वीडियो वाले सेक्शन में रहना एंड यहाँ से अपने वीडियो को सेलेक्ट कर लेना। उसके बाद क्रिएट के ऊपर क्लिक कर देना है। तो आपका जो वीडियो होगा वो यहाँ पे ऐड हो जाएगा एंड उसके बाद आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। ठीक है, तो आप देख सकते हो बिल्कुल एक नॉर्मल सी वीडियो है, नॉर्मल क्वालिटी है, लाइटनिंग वगैरह सारा चीज़ नॉर्मल है। अब इसका जो क्वालिटी है उसे हम 4K में कन्वर्ट करने वाले, कैसे करना है मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले आप यहाँ पे इफेक्ट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना। इसमें आपको चार ऑप्शंस मिलेंगे। आपको यहाँ पे वीडियो इफेक्ट के ऊपर क्लिक करना होगा। इसमें आप क्लिक करोगे तो बहुत सारे इफेक्ट आपके सामने आ जाएंगे, बट आप यहाँ पे लेंस वाले ऑप्शन में आ जाना, मीन्स लेंस वाले कैटेगरी में आपको आ जाना है। और उसके बाद यहाँ से आपको स्मार्ट शार्पन इफेक्ट को सेलेक्ट करना है। इसमें आपको दो स्मार्ट शार्पन दिख रहा होगा, आप देख सकते हो यहाँ पे भी है और एक यहाँ पे भी है। आपको सेलेक्ट करना है ये नॉर्मल वाला स्मार्ट शार्पन। ये जो प्रो वाला स्मार्ट शार्पन है इसे आपको यूज नहीं करना है। ठीक है, तो आप ये नॉर्मल वाले को सेलेक्ट कर लेना। सेलेक्ट करने के बाद आपको डन कर देना है। तो आप यहाँ देख पाओ कुछ इस तरीके का इफेक्ट आपके वीडियो के ऊपर अप्लाई हो जाएगा। अब आपको इसमें छोटा सा एडिटिंग करना है, मीन्स एडजस्टमेंट करना है एंड आपका वीडियो 4K में कन्वर्ट हो जाएगा। तो आपको एडजस्ट करने के लिए ये जो एडजस्ट का ऑप्शन दिख रहा है इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको फिल्टर का ऑप्शन मिल रहा होगा, इसे बिल्कुल जीरो कर देना है। और ये जो ब्लर है इसे भी बिल्कुल जीरो करना है। ये दोनों का ज़रूरत हमें नहीं है, तो इसलिए आप इन दोनों को बिल्कुल जीरो कर देना।
उसके बाद ये जो रेंज है इसे आपको यहाँ पे 50 के आसपास रख देना है, मतलब 50 भी आप रख सकते हो, ठीक है, 50 के आसपास रख देना है। उसके बाद ये जो शार्पन है इसे आप यहाँ पे जितना आपको क्वालिटी इंक्रीज़ करना उतना आप यहाँ से इंक्रीज़ कर सकते हो। लाइक यहाँ आप देख पा रहे हो जैसे जैसे हम इसे इंक्रीज़ कर रहे हैं वीडियो की क्वालिटी इन्हेंस हो रही, मतलब वीडियो की क्वालिटी यहाँ पे बढ़ती जा रही, ठीक है। तो जितना आपको लगता है कि हाँ इतना क्वालिटी अच्छा लग रहा है उतना आप इसे इंक्रीज़ कर लेना। लाइक मैं इसे यहाँ पे 70 के आसपास रख देता हूँ, काफ़ी अच्छा हमारे वीडियो का क्वालिटी हो चुका है। उसके बाद डन कर लेते हैं। तो आप यहाँ देख सकते हो ये नॉर्मल वीडियो की क्वालिटी और ये 4K में कन्वर्ट करने के बाद आप देख पा रहे हो इफेक्ट अप्लाई करने से बिल्कुल 4K में हमारा जो वीडियो है वो कन्वर्ट हो चुका है। बट इसमें आपको एक और स्टेप करना होगा, तब जाके आपका वीडियो देखने में अच्छा लगेगा। क्या करना है, कैसे करना है वो मैं आपको बताता हूँ, लेकिन उससे पहले आप इसे इफेक्ट के ऊपर क्लिक करना और ये जो इफेक्ट है इसे आपको पूरा वीडियो में अप्लाई करना होगा। सो यहाँ पे ये जो वाइट कलर दिख रहा है इसके ऊपर आप क्लिक करना, लॉन्ग प्रेस करके इसे बिल्कुल लास्ट तक लेके आ जाना, ठीक है। तो आप यहाँ पे इसे बिल्कुल वीडियो के ऊपर अप्लाई कर सकते हो। लाइक आप यहाँ देख पा रहे हो हमारे पूरा का पूरा वीडियो में ये इफेक्ट अप्लाई हो चुका और वीडियो हमारी 4K में कन्वर्ट हो गया है, ठीक है। अब आपको इस वीडियो को एक्सपोर्ट करना है। एक्सपोर्ट करने के बाद हमें एक और स्टेप करना होगा, तब जाके वीडियो देखने में अच्छा लगेगा। तो आप यहाँ पे इसे एक्सपोर्ट करना, बट एक्सपोर्ट करने से पहले एक्सपोर्ट वाले सेटिंग के ऊपर क्लिक करना। यहाँ पे क्लिक करके सभी चीज़ों को बिल्कुल मैक्स कर देना ताकि क्वालिटी बिल्कुल भी लूज ना हो। एंड उसके बाद एक्सपोर्ट आपको करना है। एक्सपोर्ट वाले बटन के ऊपर क्लिक कर देना, सेव टू डिवाइस के ऊपर आपको फिर क्लिक करना होगा और यहाँ पे थोड़ा सा वेट करना होगा, आपका वीडियो एक्सपोर्ट हो जाएगा। एक्सपोर्ट हो चुका है। अब आप यहाँ पे डन के ऊपर क्लिक कर देना, ये रेडी हो जाएगा, ठीक है। अब उसके बाद आपको फिर से न्यू प्रोजेक्ट के ऊपर क्लिक करना होगा और अभी जो वीडियो एक्सपोर्ट हुआ है उसे आपको सेलेक्ट करना है एंड क्रिएट के ऊपर क्लिक कर देना है। तो आपका जो वीडियो होगा वो यहाँ ऐड हो जाएगा। उसके बाद इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना। देन आपको अपने वीडियो के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद काफ़ी सारे ऑप्शंस आपके सामने आएंगे, बट आपको यहाँ पे एडजस्ट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करोगे तो इसमें भी आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिलेंगे। इसमें घबराना बिल्कुल भी नहीं है, आपको दो तीन चीज़ें सिर्फ करनी। यहाँ पे आके आपको ब्राइटनेस को थोड़ा सा इंक्रीज़ करना है, कॉन्ट्रास्ट को आप यहाँ पे इंक्रीज़ कर सकते हो, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, अगर अच्छा लगे तो करना, वरना ज़रूरत नहीं है। सेचुरेशन को आपको यहाँ पे इंक्रीज़ करना है, एक्सपोजर को इंक्रीज़ करना है और शार्पन को पूरा इंक्रीज़ कर देना है। इतना कर देने से आप देख पा रहे हो हमारे वीडियो देखने में और बढ़िया लगने लगा है, बेहतर हो चुकी है हमारी वीडियो। लाइक एक्सपोजर को और इंक्रीज़ करें तो ये और अच्छा लग रहा है, जैसे कि सेचुरेशन भी इंक्रीज़ कर देते हैं तो और ये बेटर हो चुका एंड उसके बाद डन कर देते हैं। तो आप यहाँ देख सकते हो पहले के कंपेरेटिवली वीडियो काफ़ी अच्छा हो गया, मतलब थोड़ा सा एडजस्ट कर देने से वीडियो बहुत अच्छा हो जा रहा है, आप यहाँ देख पा रहे हो, ठीक है। तो आप देख सकते हो बिल्कुल एक नॉर्मल सी वीडियो को हमने 4K में कन्वर्ट कर लिया। मैं आपको यहाँ पे इसका बिफोर भी दिखाता हूँ।
ये हमारा बिफोर देख सकते हो, बिल्कुल नॉर्मल सी क्वालिटी भी नॉर्मल, कलर भी नॉर्मल, बिल्कुल रॉ है एकदम, ठीक है। अब यहाँ आप देख सकते हो एडिट करने के बाद क्वालिटी 4K में हो गया, कलर्स वगैरह भी अच्छे हो चुके हैं, आप यहाँ देख सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से करके आप अपने वीडियो को 4K में कन्वर्ट कर सकते हो। अब जस्ट इस वाले रॉ को, मतलब कि बिफोर वाले को मैं डिलीट कर देता हूँ, ये तो जस्ट आपको दिखाने के लिए लाया था यहाँ, ठीक है। अब अपने वीडियो को जस्ट अपने डिवाइस में सेव करने के लिए फिर से आपको सेम काम करना होगा। एडिटिंग हमारी हो चुकी है, ठीक है, वीडियो बिल्कुल 4K में कन्वर्ट हो गया और कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अब इसे अपने डिवाइस में सेव करने के लिए आपको इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे बिल्कुल सेम काम करना, हर एक चीज़ को मैक्सिमम कर देना एंड उसके बाद एक्सपोर्ट वाले बटन के ऊपर क्लिक करके इसे एक्सपोर्ट कर लेना। सेव टू डिवाइस के ऊपर क्लिक करोगे तो ये एक्सपोर्ट हो जाएगा। ओके, तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो लाइक ज़रूर से कर दो वीडियो को और कुछ प्यार से कमेंट भी कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।